निम्नलिखित में से किस स्थल से हड्डियों के उपकरण प्राप्त हुए हैं? चोपनी मंडा, दमदमा, महदहा या सराय नागर राय से? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा महदहा से। नेक्स्ट क्वेश्चन, हड्डियों से निर्मित आभूषण भारत में मध्य पाषाण काल के संदर्भ में प्राप्त हुए हैं। चोपड़ी मंडा से, दमदमा से, महदहा से या सराय नाहर राय से? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा महदहा से। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक ही कब्र से तीन मानव कंकाल निकले हैं। चोपनी मांडो से, दमदमा से, महदहा से, सराय नाहर राय से। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दमदमा से। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य कहाँ से मिला है? नीलगिरी पहाड़ियाँ, शिवालिका पहाड़ियाँ, नल्लमाला पहाड़ियाँ या नर्मदा घाटी? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा नर्मदा घाटी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। कोल्डिवा से, लहुरादेव से, मेहरगढ़ या टोकवा से? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा लहुरादेव से। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। ब्रह्मगिरी से, बुर्जहोम से, कोल्डिवा से या मेहरगढ़ से? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा मेहरगढ़, यह पाकिस्तान में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उस स्थान का नाम बताएं जहां से प्राचीनतम अस्थायी जीवन के प्रमाण मिले हैं। धौलावीरा, कालीबंगा, हड़प्पा, मेहरगढ़। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा मेहरगढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किन स्थानों से मध्य पाषाण काल में पशुपालन का प्रमाण मिला है? अवधे, बोरी, बागौर या लखनिया? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा बागौर, यह राजस्थान में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नौडा टोली का उत्खनन किसने किया था? वाजपेयी ने, वांकड़ ने या संकलिया ने या मार्टिन व्हीलर ने? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा एच डी सांकलिया ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, भीमबेटका किसके लिए प्रसिद्ध है? गुफाओं में शैल चित्र, खनिज, बौद्ध प्रतिमा या सोन नदी का उद्गम स्थल। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा गुफाओं में शैल चित्र के लिए। हेलो दोस्तों, तो अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन, गर्त आवास के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? चिरांद, बुर्जहोम, महदहा या दमदमा। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा बुर्जहोम, यह कश्मीर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस स्थान से मानव कंकाल के साथ साथ कुत्ते का कंकाल भी मिला है? चिरांद, बुर्जहोम, महदहा या दमदमा। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा बुर्जहोम, यह कश्मीर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस काल में मानव के लिखित स्रोत का साक्ष्य नहीं मिला है? यानी लिखित स्रोत का साक्ष्य नहीं मिला है। प्रागैतिहासिक काल, आदि ऐतिहासिक काल, ऐतिहासिक काल या पूरा पाषाण काल। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा प्रागैतिहासिक काल। प्रागैतिहासिक काल में मानव का लिखित कोई स्रोत नहीं मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस काल में मानव द्वारा लिखी गई लिपि को पढ़ा नहीं जा सका है? प्रागैतिहासिक काल, आदि ऐतिहासिक काल, ऐतिहासिक काल, पूरा पाषाण काल। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आदि ऐतिहासिक काल, क्योंकि इसमें मानव ने लिखा था लेकिन उस लिपि को अभी तक ले पढ़ा नहीं जा सका है। इसमें आपका आ जाता है सिंधु घाटी की सभ्यता, इसमें लिखी हुई जानकारियों को स्पष्ट रूप से पढ़ा नहीं जा सका है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पाषाण काल में मानव का मुख्य कार्य क्या था? व्यापार, कृषि, शिकार या सभी। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा शिकार। ये पाषाण काल के लोग शिकार यानी आखेट किया करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्खनित उपकरणों के आधार पर पत्थरों के औजार किस काल में सबसे अधिक देखने को मिले हैं? प्रागैतिहासिक काल, आदि ऐतिहासिक काल, ऐतिहासिक काल, पूरा पाषाण काल। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा प्राग ऐतिहासिक काल। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव द्वारा पहिए का आविष्कार किस काल में किया गया था? पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, नव पाषाण काल या ताम्र पाषाण काल। इसका सही उत्तर हो जाएगा नव पाषाण काल, क्योंकि नव पाषाण काल में मानव ने व्यवस्थित ढंग से कृषि करना भी स्टार्ट कर दिया था और उसके साथ साथ पहिए का भी आविष्कार कर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव ने किस काल में अपनी अस्थायी निवास बनाया? पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, नव पाषाण काल या ताम्र पाषाण काल? तो इसका भी सही उत्तर हो जाएगा नव पाषाण काल। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव द्वारा बनाया गया प्रथम औजार क्या था? भाला, कुल्हाड़ी, तलवार या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा कुल्हाड़ी। मानव ने सर्वप्रथम कुल्हाड़ी बनाई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रागैतिहासिक काल का कौन सा स्थान बिहार में स्थित है? बुर्जहोम, महदहा, दमदमा, चिरांद। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा चिरांद। यह बुर्जहोम यह कश्मीर में स्थित है। महदहा महदहा ये उत्तर प्रदेश में है, दमदमा ये भी उत्तर प्रदेश में है और चिरांद चिरांद बिहार में है। तो दोस्तों यहीं पर आज का सेशन समाप्त होता है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।